दस महत्वपूर्ण किचन टिप्स, ध्यान रखने योग्य ज़रूरी बातें। कोल्ड ड्रिंक के अनोखे उपयोग। कोल्ड ड्रिंक की गैस निकल जाए तो इसे पीने का मज़ा खत्म हो जाता है, इसलिए लोग बचे हुए कोल्ड ड्रिंक को फेंक देते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं इससे आप अपने दिन भर के कितने सारे कामों को आसान बना सकते हैं? चलिए जानते हैं। नंबर एक, कोल्ड ड्रिंक की मदद से आप अपने घर की टाइल्स को भी चमका सकते हैं। आप गंदे टाइल्स पर कोल्ड ड्रिंक को डालकर कुछ देर छोड़ दें। इसके बाद किसी भी कपड़े की मदद से इसे साफ कर लें। इससे आपके घर की टाइल्स में नई चमक आ जाएगी। नंबर दो, कोल्ड ड्रिंक का इस्तेमाल kitchen की सफाई में भी किया जा सकता है। आप एक कपड़े में कोल्ड ड्रिंक को छिड़क कर इससे kitchen काउंटर की सफाई कर सकते हैं। इससे kitchen में मौजूद जिद्दी दागों से आपको छुटकारा मिलेगा। नंबर तीन, आप फर्श की सफाई करने के लिए भी कोल्ड ड्रिंक का इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे आप पोछे के पानी में मिलाकर इससे फर्श पर पोछा लगाएं। इससे आपके घर की फर्श एकदम नए जैसा चमक जाएगी। नंबर चार, डार्क कलर के कपड़े से तेल के दाग हटाएं। सफ़ेद कपड़ों के दाग को हटाना बहुत आसान होता है, लेकिन डार्क कलर के कपड़ों पर दाग लग जाए तो बहुत मुश्किल हो जाती है। ऐसे में आप कोल्ड ड्रिंक की मदद ले सकते हैं। इसमें कपड़ों से तेल या ग्रीस के दाग को निकालने की बेहतरीन क्षमता होती है। कोल्ड ड्रिंक को दाग वाले जगह पर लगाकर 30 मिनट के लिए छोड़ दें और इसके बाद कपड़े की नॉर्मल धुलाई कर लें। नंबर पाँच, फ्री में चमकाएं टॉयलेट सीट। टॉयलेट सीट को चमकाने के लिए कई महंगे क्लीनर का इस्तेमाल करना पड़ता है। ऐसे में फ्रिज में रखा बचा हुआ कोल्ड ड्रिंक का इस्तेमाल कर सकते हो। इसके लिए एक स्प्रे बोतल में कोल्ड ड्रिंक को भरकर पॉट में अच्छे से छिड़क दें। 10 से 15 मिनट बाद ब्रश से इसे रगड़कर फ्लश कर दें। इससे आपकी टॉयलेट सीट नए जैसा चमकने लगेगी। हालांकि इससे कभी-कभी सफाई करना ही कठिन होता है। नंबर छः, लोहे के सामान में नमी के कारण जंग लग जाता है। इससे यह कबाड़ नज़र आने लगते हैं। ऐसे में यदि आपके घर में रखे लोहे के सामानों में जंग लग गया हो तो आप इसे कोल्ड ड्रिंक की मदद से साफ कर सकते हैं। यहाँ तक कि आप कार में लगी जंग को भी इसकी मदद से हटा सकते हैं। इसके लिए एल्युमिनियम फॉइल का एक छोटा टुकड़ा लें और इसे मोड़कर गेंद की तरह बना लें। अब इसे कोल्ड ड्रिंक में भिगोकर जंग लगे जगह पर तब तक घिसे जब तक दाग हट न जाए। सामान अगर छोटा हो तो आप इसे कोल्ड ड्रिंक में भिगोकर भी रख सकते हैं। नंबर सात, कई बार सीमेंट की फर्श या टाइल्स पर तेल या ग्रीस गिरने से दाग बन जाते हैं, जो आसानी से पोछा लगाने पर नहीं हटते हैं। ऐसे में इसे साफ करने के लिए कोल्ड ड्रिंक को कुछ देर के लिए इस पर फैलाकर छोड़ दें, फिर इसे एक साफ कपड़े से साफ कर लें। सारा दाग मिनट भर में गायब हो जाएगा। यह ट्रिक आप फर्श या टाइल पर लगे किसी भी दाग को हटाने के लिए कर सकते हैं। स्टील के नल की सफाई के लिए सबसे पहले आप एक स्प्रे बोतल में कोल्ड ड्रिंक रखें और उसमें थोड़ा सा टूथपेस्ट डालकर अच्छे से मिक्स करें। मिक्स करने के बाद इस स्प्रे बोतल को बाथरूम के नल और kitchen सिंक में स्प्रे करें और कपड़ा या स्क्रबर से पोंछकर साफ कर लें। नंबर आठ, कोल्ड ड्रिंक से शीशे की सफाई कर सकते हैं। शीशे की सफाई के लिए कोल्ड ड्रिंक में आधा कप विनेगर मिलाएं और दोनों को मिक्स करके शीशे में स्प्रे करें। स्प्रे करने के बाद कपड़े से पोंछकर शीशे को चमका लें। नंबर नौ, टाइल्स के पीलेपन को साफ करने के लिए कोल्ड ड्रिंक में डिटर्जेंट ऐड करें। दोनों को अच्छे से मिला लें और जितने भी सिरेमिक की चीज़ें हो जैसे सिंक, टॉयलेट पॉट और टाइल्स में अच्छे से इसे स्प्रे करें और कुछ देर के लिए छोड़ दें। बाद में गीले कपड़े से पोंछ कर सभी चीज़ों की सफाई कर लें। नंबर दस, चिपचिपे और जले हुए तांबा साफ करने के लिए तांबा पैन और जले हुए बर्तनों की सफाई आप कोल्ड ड्रिंक से कर सकते हैं। इसके लिए एक टब में या बड़े बर्तन में पानी रखें। आपको बकेट में इतना पानी रखना है जितने में बर्तन अच्छे से डूब जाए। अब पानी में टूथपेस्ट, नमक, कोल्ड ड्रिंक, सिरका, बेकिंग सोडा और डिश वॉश जेल डालकर मिक्स कर लें। सभी को अच्छे से मिलाने के बाद जले हुए और चिपचिपे तवा और पैन को 15 मिनट के लिए पानी में भिगोकर छोड़ दें। बाद में तवा और कढ़ाई को स्क्रबर से रगड़कर साफ कर लें। अगर आपको ये किचन टिप्स पसंद आए तो ब्लॉग को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।